नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, हम ना होते तो तुझे गुलाब कौन कहता, हम ना होते तो तेरे चेहरे को खुली किताब कौन कहता। ये तो करिश्मा है हम प्यार करने वालों का, ये तो करिश्मा है हम प्यार करने वालों का, वरना पत्थर के मीनार को ताज कौन कहता। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पर। और प्यारे बच्चों, Agriculture और animal husbandry के आज मैं बड़े सिलेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आगामी एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। और इस वीडियो से प्यारे बच्चों कम से कम सात से आठ क्वेश्चन ऐसे बनेंगे जो अभी हाल ही के एग्जाम में पूछे गए हैं। और प्यारे बच्चों, ज़्यादा Agriculture और animal husbandry के पीछे पागल मत होना, हो सकता है ये केवल तीन और से चार नंबर की पूछी जाए। साथ में प्यारे बच्चों इंडिया Gk भी पढ़ते रहना। हम है ना प्यारे बच्चों एक या दो दिन में आप कहते हो तो फिर से लाइव क्लास मैं शुरू कर दूंगा, कमेंट करके बताना। जय माँ सरस्वती का नाम लेके प्यारे बच्चों आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। ये क्वेश्चन आता है कि पशुओं की आयु की गणना किसके आधार पर होती है? पशुओं के आयु की गणना, पशुओं के पशुओं की आयु की गणना, आयु की गणना किसके आधार पर होती है? तो प्यारे बच्चों पशुओं के आयु की गणना है ना वो दांतों को गिनकर होती है। किसको गिनकर होती है? दांतों को गिनकर है ना पशुओं के आयु की क्या की जाती है, गणना की जाती है। और पुराने है ना प्यारे बच्चों, जो पुराने अवशेष है ना, ठीक है, जैसे हम कह सकते हैं अवशेष जो पुराने टाइम में मिले हैं, तो उनकी गणना है ना एक प्रणाली होती थी साइंस की, सी फोर्टीन के आधार पर की जाती है। और सी फोर्टीन के आधार पर ना सिंधु सभ्यता का काल पूछा गया था, तो तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व कौन सी सभ्यता थी? सिंधु सभ्यता। किसके अनुसार होती थी? सी फोर्टीन के अनुसार होती थी। एक आया था प्यारे बच्चों, व्हाइट रस्ट रोग होता है ना, वो किस में होता है? व्हाइट रस्ट, व्हाइट रस्ट रोग होता है ना, वो किस में होता है? तो ये सरसों में होता है। किस में होता है लाडले बच्चों? सरसों में होता है। सरसों अगर मैं बात करूं ना भारत की, तो राजस्थान साइड ज्यादा होती है। हरियाणा की बात करूं ना, सरसों महेंद्रगढ़ में होती है। अभी एक आंकड़ा है या इसके अनुसार प्यारे बच्चों भिवानी में भी सरसों क्या होती है, ज्यादा होती है। और ये याद कर लेना सरसों कहाँ पर ज्यादा होती है, महेंद्रगढ़ में ज्यादा होती है। और व्हाइट रस्ट रोग है ना किस फसल में होता है? तो व्हाइट रस्ट रोग सरसों में होता है। एक पूछा जाता है गाय की कौन सी नस्ल है ना सौ परसेंट सफेद होती है? गाय की कौन सी नस्ल, गाय की कौन सी कौन सी नस्ल है ना वो सौ परसेंट सफेद होती है? सौ परसेंट क्या होती है? सफेद होती है, बिल्कुल प्योर वाइट होती है। तो वो कौन सी रहेगी प्यारे बच्चों? गाय की जो नागौरी है ना, इंपॉर्टेंट है, नागौरी जो गाय की रहेगी ना वो सौ परसेंट क्या रहेगी प्यारे बच्चों? सफेद। नागौरी गाय कहाँ पर पाई जाती है? उत्पत्ति स्थल नागौर राजस्थान में। और सबसे पहले प्यारे बच्चों जो पंचायती राज भी आया था ना वो कहाँ पर आया था? नागौर राजस्थान में। कब आया था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू होते थे, राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होते थे। और पहले दो स्टेट पूछे तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश में क्या आया था? पंचायती राज आया था। जोड़ा पूछा जा सकता है। एक बार आया था प्यारे बच्चों जो अम्लीय वर्ष अम्लीय भूमि होती है ना वो किसके कारण होती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जामों में आ गया। अम्लीय भूमि किसके कारण होती है? अम्लीय भूमि, अम्लीय भूमि होती है ना प्यारे बच्चों, ये अधिक वर्षा के कारण होती है, अधिक वर्षा के कारण, अधिक वर्षा के कारण, यानी जहां पर वर्षा ज्यादा होगी ना प्यारे बच्चों वहां की भूमि कैसी हो सकती है? एसिड हो सकती है, अम्लीय हो सकती है। और प्यारे बच्चों इसीलिए ना जो ताजमहल था ना सबसे पहले कहाँ मनाया जा रहा था? उज्जैन में बना था ताजमहल सबसे पहले, लेकिन उज्जैन की मिट्टी में ना एसिड या अम्ल की मात्रा ज्यादा थी जो ताजमहल के रंग को फीका कर सकती थी, इसलिए मुमताज महल को महल को दोबारा कब्र से निकाला गया और ताजमहल कहाँ बना था? आगरा। तो प्यारे बच्चों एसिड भूमि या अम्लीय भूमि किसके कारण होती है? जिस भूमि में अधिक वर्षा होती है ना तो उस वो भूमि कैसी हो जाती है? अम्लीय हो जाती है। एक बार आया था खुरपक्का रोग है ना किसके कारण होता है? विषाणु के कारण होता है। खुरपक्का रोग, खुरपक्का रोग किसके कारण होता है? तो ये विषाणु जनित रोग रहेगा। कौन सा रहेगा? विषाणु जनित रोग कौन सा रहेगा? खुरपक्का रोग रहेगा। प्यारे बच्चों ये किस सीजन में ज्यादा होता है? ये क्वेश्चन आया था। वर्षा के समय है ना कौन सा रोग ज्यादा होता है? खुरपक्का रोग ज्यादा होता है। और इसके क्या लगाए जा रहे हैं? टीके लगाए जा रहे हैं। एक ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, भारत में, भारत में पहली पशु, भारत में पहली पशु ये गणना कब हुई थी? जनगणना नहीं बोलेंगे, पशु गणना कब हुई थी? तो भारत में पहली पशु गणना उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी। और इस टाइम कौन सा सुधार हुआ था? मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार हुआ था। कौन सा सुधार हुआ था? मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में। और स्वतंत्र भारत की पहली पशु जनगणना पूछना, स्वतंत्र भारत की पहली पशु जनगणना कब हुई थी? पहली पशु जनगणना कब हुई थी? तो स्वतंत्र भारत की पहली पशु गणना कब हुई थी? तो ये प्यारे बच्चों उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। और स्वतंत्र हरियाणा की पूछे ना तो स्वतंत्र हरियाणा की पहली पशु गणना कब हुई थी? पहली पशु गणना कब हुई थी? तो प्यारे बच्चों ये उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, 1969 हुई थी। यहाँ से एक क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम में आपको देखने को पक्का मिलेगा, कोई भी एक क्वेश्चन इस हिसाब से पूछा जा सकता है। एक बार आया था गेहूं की बालियों में मछली की जैसी दुर्गंध आती है। गेहूं की जो बलियां होती है ना, गेहूं की बलियों में या गेहूं की बालों में किस बलियों में मछली जैसी, किसके प्यारे बच्चों मछली जैसी दुर्गंध आती है। जैसे मरी हुई मछली की क्या आती है, दुर्गंध आती है। ये कौन सा रोग होता है? करनाल बंट रोग होता है। कौन सा रोग होता है? करनाल बंट के कारण ना गेहूं की बलियों में ना किस जैसी दुर्गंध आती है, मछली जैसी दुर्गंध आती है। ये किस रोग के कारण होता है प्यारे बच्चों? तो गेहूं की बलियों में ए, मतलब दुर्गंध का आना, मछली के मरने जैसी दुर्गंध आना करनाल बस बंट के कारण होता है। और इसका नाम करनाल बंट क्यों कहा गया है प्यारे बच्चों? करनाल के एक वैज्ञानिक मित्रा ने इसके बारे में बताया था, तो इसीलिए ना इसका नाम करनाल बंट हो गया। और प्यारे बच्चों आप पढ़ते हो केंद्रीय जो डेयरी अनुसंधान केंद्र भी कहाँ पर रहेगा हमारा? करनाल में रहेगा। पहले 1923 में बेंगलुरु में था, फिर प्यारे बच्चों 1955 में करनाल स्थापित किया गया। और राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान, ये दो याद कर लेना प्यारे बच्चों, राष्ट्रीय राष्ट्रीय पशु पशु अनुवांशिकी, राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान। तो राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान कहां पर रहेगा? करनाल में रहेगा। गुरुजी कब बना था? उन्नीस सौ चौरासी में बना था। एक आपसे पूछा जाएगा प्यारे बच्चों, राष्ट्रीय पशु राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी अनुवांशिकी ब्यूरो, ये भी कहां पर रहेगा? करनाल में रहेगा। कहां पर रहेगा? करनाल। और ये कब बना था? उन्नीस सौ पिचासी में बना था। कब बना था? उन्नीस पशु अनुवांशिकी संस्थान उन्नीस सौ चौरासी में बना था। और पशु अनुवांशिकी ब्यूरो कब बना था? उन्नीस सौ पिचासी में बना था। दोनों के दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। एक बार क्वेश्चन आया था, दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रोलेक्टिन, प्रोलेक्टिन, प्रोलेक्टिन का क्या किया जाता है? प्रोलेक्टिन का प्रयोग किया जाता है। किसका उत्पादन बढ़ाने के लिए प्यारे बच्चों? दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? प्रोलेक्टिन का क्या किया जाता है? प्रयोग किया जाता है। ये भी आगामी एग्जाम में, ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं प्यारे बच्चों, ये किसी ना किसी एग्जाम में बने हुए आगामी एग्जाम में भी आएंगे। एक है प्यारे बच्चों मूरा और सुरती के ना जो मेल से जो संकर भैंस का जन्म हुआ है वो कौन सी रहेगी? मेहसाना। तो मेहसाना है ना, मेहसाना ये किसकी प्रजाति रहेगी? भैंस की प्रजाति रहेगी। ये किसके संयोग से बनी है? तो मूरा और सुरती के प्रयोग से, मूरा प्लस सुरती के संयोग से जो भैंस पैदा हुई है कौन सी है? मेहसाना हुई है। तो ये प्यारे बच्चों द्विसंकरणीय, ये पूछा जैसे द्विकाजी गाय पूछी गई थी ना कॉन्करेंस, ये द्वि द्वि मतलब द्विगुण सूत्रीय पूछा जा सकता है। ऐसी कौन सी जो भैंस है वो प्यारे बच्चों द्विगुण सूत्रीय भैंस मानी जाती है या दो गुण सूत्रों से मिलकर बनी है, तो वो मेहसाना रहेगी। मुरा और सुरती के प्रयोग से मुरा है ना, ये प्यारे बच्चों इंपॉर्टेंट है। ये हरियाणा में अगर पूछे कौन सी भैंस सबसे ज्यादा दुधारू है या कौन सी भैंस हरियाणा में सबसे ज्यादा सुंदर है, तो कौन सी भैंस हो जाएगी? मुरा भैंस हो जाएगी। ये पेपर में आया है प्यारे बच्चों। एक बार आया था गाय के दूध के प्रोटीन में क्या होता है? केसिन होता है। गाय के दूध के प्रोटीन में, गाय के दूध के, गाय के दूध के प्रोटीन में क्या होता है प्यारे बच्चों? केसिन होता है। गाय के दूध के प्रोटीन में क्या पाया जाता है? तो गाय के दूध के प्रोटीन में क्या पाया जाता है प्यारे बच्चों? केसिन पाया जाता है। पूछा जा सकता है गाय के दूध के प्रोटीन में क्या पाया जाता है? केसिन। और प्यारे बच्चों एक है ना, मैं नंबर देता हूँ चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven. Haryana police का एग्जाम फीमेल का कांस्टेबल का तो महीने बाद आपको पता है डेट आ गई है, महीने से थोड़ा ज्यादा है। और Haryana police के बच्चों की भी डेट कभी आ सकती है, लड़कों की। तो ये प्यारे बच्चों दो सौ उनचास रुपए का कोर्स रहेगा, तीन दिन के लिए देख लेना, कंप्लीट के कंप्लीट सारे के सारे सिलेबस मिल जाएंगे। इससे आप अच्छी रिवीजन ले सकते हो। मेरे सारी टीम के द्वारा दस के दस सब्जेक्ट इसमें आपको रिकॉर्डेड कोर्स है, अच्छा लगे तो इसमें देख लेना। एक बुक से भी कम कीमत का ये कोर्स है, अच्छा लगे तो देख लेना। एक बार क्वेश्चन आया था प्यारे बच्चों, कामधेनु गाय किसको कहा जाता है? तो कामधेनु गाय है ना, कामधेनु गाय, कामधेनु गाय किसको कहा जाता है? जो राठी गाय होती है ना, राठी गाय को क्या कहा जाता है? कामधेनु गाय कहा जाता है। और गरीब की गाय पूछे ना, गरीब की गाय किसे कहा जाता है? तो गरीब की गाय लाडले बच्चों बकरी को कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि बकरी हरियाणा में कहां पर ज्यादा पाई जाती है? सिरसा में। और गाय भी हरियाणा में ज्यादा कहां पर पाई जाती है? सिरसा में। गौशाला भी कहां पर है? सिरसा में। ऊंट प्रजनन केंद्र भी कहां पर रहेगा? सिरसा में रहेगा। एक बार आया था परजीवियों का म्यूजियम किसे कहा जाता है? देखो प्यारे बच्चों, भेड़ को क्या कहा जाता है? पर भेड़ को पर जीवियों का, परजीवियों का म्यूजियम, परजीवियों का म्यूजियम किसको कहा जाता है? भेड़ को कहा जाता है। अभी म्यूजियम डिपार्टमेंट किसके पास रहेगा? अनूप धानक जी के पास है रहेगा, जिनका संबंध कहाँ से है? उकलाना से है विधानसभा। इनके पास म्यूजियम और इनके पास प्यारे बच्चों श्रम एवं रोजगार में ना ये किसकी सहायता कर रहे हैं? हमारे डिप्टी सीएम की ये सहायता कर रहे हैं। तो भेड़ परजी भेड़ को परजीवियों का क्या कहा जाता है? म्यूजियम कहा जाता है। एक बार आया था प्यारे बच्चों, गाय का जो टेम्परेचर कितना होता है? 101.5 फ़ारेनहाइट होता है। 101.5 फ़ारेनहाइट किसका टेम्परेचर होता है? गाय का। भैंस का पूछे ना प्यारे बच्चों, 100 डिग्री फ़ारेनहाइट है ना, किसका टेम्परेचर होता है? तो ये किसका होता है? भैंस का होता है। और प्यारे बच्चों भेड़ का पूछे तो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट, भेड़ का पूछे तो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट किसका रहेगा? भेड़ का रहेगा। तो ये इसमें टेम्परेचर से भी क्वेश्चन आ सकता है प्यारे बच्चों। और एक है ना, मतलब भैंस है ना, इसको प्रजनन करवाने के लिए ना सबसे ज्यादा कब होता है प्यारे बच्चों? रात के टाइम में ना ये क्या दिखाती है? लक्षण दिखाती है, ताकि अगले दिन है ना हम इनको प्रजनन के लिए ले जाएं। तो ये प्यारे बच्चों मेटिंग के लिए जो लक्षण कब दिखाती है भैंस, सामान्य सामान्य तौर पर रात को दिखाती है। ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। और प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आ सकता है, पशु पशुओं के सींग में पहला छल्ला, ये क्वेश्चन आया था। पशुओं के सींग में पहला छल्ला कब बनता है? पशुओं के सींग में, पशुओं के सींग में पहला छल्ला कब बनता है? तो पशुओं के सींग में पहला छल्ला प्यारे बच्चों तीन वर्ष के बाद बनता है। और उसके बाद है ना हर वर्ष क्या, हर एक वर्ष बाद क्या बनता है? एक छल्ला बनता है। तो पहला छल्ला ये पूछा गया था कब बनता है? तीन वर्ष बाद पहला छल्ला बनता है। ये क्वेश्चन आगामी एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। भैंस की वह नस्ल जो द्विसंकर है, अभी बताई थी मेहसाना। भैंस की वह नस्ल, भैंस की वह नस्ल जो द्विसंकर है कौन सी रहेगी प्यारे बच्चों? मेहसाना रहेगी। कौन सी रहेगी? मेहसाना रहेगी। ये प्यारे बच्चों सुरती और किसके संयोग से बनी है? सुरती प्लस है मूरा के संयोग से द्विसंकर, यानी दो को मिलाकर जो नस्ल बनी है वो कौन सी रहेगी? मेहसाना। तो ये भी याद करना, ये किसकी है? भैंस की। एक बार आया था प्यारे बच्चों, दो संकर गाय हाँ कहाँ पर विकसित की गई है? हरियाणा में। तो प्यारे बच्चों ये कर्ण स्विस के नाम से ये दो संकर गायें, दो संकर गायें यानी गाय की दो संकर गाय, गाय की दो किस्में विकसित की गई है हरियाणा में। कहाँ पर विकसित की गई है? करनाल में। प्यारे बच्चों दो संकर गाय की नस्लें मतलब नस्लें क्या की गई है, विकसित की गई है, वो हरियाणा के किस गांव में विकसित की गई है? करनाल में। और राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान, राष्ट्रीय पशु की ब्यूरो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र भी कहां पर रहेगा आपका? करनाल में रहेगा। एक है होता है प्यारे बच्चों जो चींचड़ी जंवर होता है ना, ये एचएसएससी ने पूछा था, इसकी पूछे ना सल्फर दवा, इसकी दवा कौन सी है? सल्फर दवा, सल्फर, सल्फर दवा है ना, ये किसकी दवा है प्यारे बच्चों? चींचड़ी, चींचड़ी जवर की दवा कौन सी रहेगी? ये आ सकता है चींचड़ी जवर की दवा कौन सी रहेगी? सल्फर दवा रहेगी। और प्यारे बच्चों वो सल्फर से एक क्वेश्चन एचएसएससी पूछता है, किसकी अधिकता के कारण सोहना गरम, सोहना गरम पानी के, पानी के चश्मे का, चश्मे का पानी गर्म रहता है, गर्म रहता है। तो सोना गर्म पानी के चश्मे का पानी गर्म किसकी अधिकता के कारण रहता है लाडले बच्चों? सल्फर की अधिकता के कारण इसका पानी हर टाइम क्या रहता है? गर्म रहता है। ये एक बार आया था खेरा व ब्लास्ट रोग किस में होते हैं? तो प्यारे बच्चों जो खेरा रोग है ना, खेरा रोग, खेरा रोग व ब्लास्ट रोग, खेरा रोग व ब्लास्ट रोग किस में होते हैं? ये चावल में होते हैं। किस में होते हैं? चावल में रोग होते हैं, खेरा रोग व ब्लास्ट। ये भी पूछा जा सकता है। एक है प्यारे बच्चों ये आपसे पूछा जाएगा गाय की प्रजनन की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? कोविंग कहलाएगी। गाय के प्रजनन की क्रिया, गाय के प्रजनन की, प्रजनन की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? तो ये कोविंग कहलाएगी प्यारे बच्चों। गाय के प्रजनन की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? तो गाय के प्रजनन की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? कोविंग कहलाएगी। ये वो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों जो आगामी एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। एक बार आया था भैंस की ना प्यारे बच्चों कितनी नस्लें हैं? दो, एक जलीय और एक दलदली। भैंस की ना मुख्य तौर पर कितनी किस्में हैं? दो, एक तो रहेगी जलीय और एक रहेगी प्यारे बच्चों दल दली। जलीय होती है, इसे भारतीय भैंस के नाम से जाना जाता है और दलदली को विदेशी भैंस के नाम से जाना जाता है। तो ये प्यारे बच्चों जलीय और दलदली है ना, ये किसकी किस्में रहेगी? भैंस की किस्में रहेगी। और भारतीय भैंस में या जलीय भैंस में गुणसूत्र कितने पाए जाएंगे? पचास गुणसूत्र पाए जाएंगे। और दलदली भैंस में ना अड़तालीस क्या पाए जाएंगे? गुण सूत्र पाए जाएंगे। ये भी आगामी एग्जाम में गुण सूत्रों से भी क्वेश्चन है आ सकता है। अब प्यारे बच्चों जो भारी है ना, भैंस की तीन किस्में भारी होती है, मूरा, जाफराबादी और नीली रावी। मूरा, जाफरा, जाफराबादी, मूरा, जाफराबादी और नीली रावी। ये भैंस की कौन सी फसल रहेगी, किस्म रहेगी? भारी किस्म रहेगी। कौन सी किस्म रहेगी भैंस की? ये भारी किस्म रहेगी, यानी इनमें वजन ज्यादा होता है। इसमें पूछा जाता है सबसे, सबसे दुधारू नस्ल की भैंस कौन सी रहेगी? सबसे दुधारू भैंस रहेगी मुर्रा। या वो पूछ लेगा सबसे सुंदर भैंस कौन सी रहेगी? सबसे सुंदर भैंस भी कौन सी रहेगी? मुर्रा। और मुर्रा जाफराबादी, नीली रावी, ये भैंस की कौन सी किस्में है प्यारे बच्चों? भारी किस्में है। और हल्की है ना भदावरी हो गई, सुरती हो गई, मेहसाना। हल्की किस्म पूछे ना भादावरी, भादावरी और सुरती, सुरती, मेहसाना, मेहसाना, मेहसाना द्विसंकर है ना, ये मुर्रा और किसके सुरती के संयोग से बनी है। और एक टोडा और नागपुरी, ये हल्की किस्में रहेगी, टोडा और नागपुरी, टोडा और नागपुरी ये भैंस की क्या रहेगी? हल्की किस्में रहेगी। भैंस की कौन सी किस्में रहेगी? हल्की किस्में रहेगी। सबसे मुर्रा क्या है? सबसे दुधारू भैंस रहेगी, सबसे सुंदर रहेगी, भारी रहेगी, हल्की भादावरी, मेहसाना, टोडा, नागपुरी और सुरती हो जाएगी। और द्विसंकर भैंस की कौन सी किस्में थी? तो द्विसंकर मेहसाना हो जाएगी। किस किस के सहयोग से बनी थी वो? मुर्रा और सुरती के सहयोग से बनी थी। अभी प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे भैंसों का उत्पत्ति स्थल किसे माना जाता है, या विश्व में सबसे ज्यादा भैंस कहाँ पर पाई जाती है? तो विश्व में भैंस भी सबसे ज्यादा कहाँ पर पाई जाती है? भारत में पाई जाती है। विश्व में सबसे ज्यादा भैंस कहाँ पर पाई जाती है? भारत में पाई जाती है। एक क्वेश्चन तो ये बन जाएगा। एक पूछा जाएगा प्यारे बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट है कि विश्व में भैंस भी और भैंस का उत्पत्ति स्थल किसे माना जाता है? भैंस का उत्पत्ति स्थल किसे माना जाता है? तो भैंस का उत्पत्ति स्थल भी प्यारे बच्चों भारत को माना जाता है। जैसे आपसे पूछ लिया जाए काला तितर की जन्म स्थली कौन सी है? काला तितर की, काला तितर ब्लैक बक बोलते हैं ना, काला तितर की जन्म स्थली कौन सी रहेगी? तो काला तितर की जन्म स्थली हरियाणा में रहेगी सिरसा। और काला तितर है ना किस वन्य जीव अभयारण्य में सबसे ज्यादा पाया जाता है? तो काला तितर प्यारे बच्चों अबूब शहर वन्य जीव अभयारण्य में काला तितर क्या पाया जाता है? सबसे ज्यादा पाया जाता है। और काला तितर प्रजनन केंद्र पूछे ना, काला तितर प्रजनन केंद्र कहां पर हो जाएगा? ये पीपली कुरुक्षेत्र में हो जाएगा। काला तितर प्रजनन केंद्र कहां पर हो जाएगा? पीपली कुरुक्षेत्र में कौन सा प्रजनन केंद्र हो जाएगा प्यारे बच्चों? काला तितर प्रजनन केंद्र हो जाएगा। उसी प्रकार सब विश्व में सबसे ज्यादा भैंसें भी भारत में पाई जाती है और भैंस की जो मतलब उत्पत्ति स्थल भी भारत है माना जाता है। और प्यारे बच्चों इंपॉर्टेंट है कि बुल ये पेपर में आ सकता है, भैंस की ना सोलह मान्यता प्राप्त नस्ल है, लेकिन राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी ब्यूरो ने भैंस की कितनी, वैसे पूछे भैंस की कितनी किस्म है ना, वो मान्यता प्राप्त है सोलह, लेकिन राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी ब्यूरो, राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी अनुवांशिकी ब्यूरो कब बना था गुरुजी? उन्नीस सौ पिचासी में बना था। कहां पर है गुरुजी? करनाल में है। और इसने भैंस की कितनी किस्मों को मान्यता प्राप्त दी है? तेरह को। लेकिन भैंस की भारत की बात करूं तो टोटल कितनी मान्यता प्राप्त किस्में रहेगी? सोलह। लेकिन राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान करनाल ने इसको तेरह को ही क्या दी है? मंजूरी दी है ये। और राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान पूछे ना, हिसार में हो जाएगा। राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान अनुसंधान संस्थान कहां पर हो जाएगा? तो भैंस वाला कहां पर हो जाएगा प्यारे बच्चों? हिसार में हो जाएगा। राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहां पर हो जाएगा? हिसार में हो जाएगा ये। और भैंस का जो गर्भ काल होता है वो कितने दिन होता है? मैंने बताया था भैंस का जो गर्भ काल है ना वो तीन सौ से लेकर तीन सौ दस दिन होता है। गाय का दो सौ चौरासी से लेकर दो सौ नब्बे दिन होता है। बकरी का कितना होता था? एक सौ इक्यावन दिन होता था। बाघ का कितना होता था? एक सौ पचपन दिन होता था। हाथी का कितना होता था? छह सौ चौबीस दिन होता था। ऊंट का कितना होता था? चार सौ दिन होता था। ये चीजें पिछली वीडियो में मैंने आपको ट्रिक के साथ है करवाई थी प्यारे बच्चों। कोई भी कैसे भी क्वेश्चन आए ना तो आपको एक बार पढ़ लो ना तो दोबारा आपके वो क्वेश्चन गलत है नहीं होने चाहिए। ऐसे पढ़ो प्यारे बच्चों, फ्यूचर में भी कोई क्वेश्चन आए ना तो मेरे प्यारे बच्चों का वो क्वेश्चन गलत है नहीं होना चाहिए। अब प्यारे बच्चों क्वेश्चन आता है कि सबसे इंपॉर्टेंट आगामी एग्जाम में भी आ सकता है कि मुर्रा भैंस की उत्पत्ति स्थल कहाँ से मानी जाती है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश। मुर्रा भैंस का उत्पत्ति स्थल कहाँ माना जाता है? तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश को माना जाता है। किसको माना जाता है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ठीक है, वेस्टर्न यूपी को ना मुर्रा भैंस का क्या माना जाता है? जन्म स्थल। ये प्यारे बच्चों भारत में ना सबसे सुंदर भैंस पूछे ना तो भी मुर्रा भैंस होगी, और भारत में सबसे दुधारू भैंस भी पूछे ना तो भी कौन सी भैंस हो जाएगी? मुर्रा भैंस हो जाएगी। गाय में दुधारू हमने साहिवाल के बारे में पढ़ा था प्यारे बच्चों। एक एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था कि देहली और खुंडी ये किसका उपनाम है? देहली और खुंडी, देहली और खुंडी, देहली और खुंडी है ना, ये मुर्रा भैंस के क्या रहेंगे? दो उपनाम रहेंगे। मुर्रा सबसे सुंदर है और सबसे क्या रहेगी? दुधारू भैंस मानी जाती है। जितने भी क्वेश्चन मैंने बने हैं ना प्यारे बच्चों, मैंने शॉर्ट लिस्टेड किए हैं कि आगामी एग्जाम में आए तो भी आपके सही है। और व्यापार की पूछे ना, व्यापार की दृष्टि से सबसे बेस्ट नस्ल कौन सी रहेगी? व्यापार की दृष्टि से, व्यापार की दृष्टि से सबसे सबसे अच्छी नस्ल कौन सी रहेगी? तो व्यापार की दृष्टि से सबसे अच्छी नस्ल कौन सी रहेगी प्यारे बच्चों? मुर्रा भैंस है ना, वो व्यापार की दृष्टि से क्या मानी जाती है? सबसे अच्छी किस्म मानी जाती है। और एक ब्योंत में ना 1800 से लेकर 2000 लीटर दूध देती है। एक ब्योंत के दौरान ना ये 1800 से लेकर कितना लीटर, 1800 से लेकर 2000 क्या देती है प्यारे बच्चों, लीटर क्या देती है, दूध देती है। और साहिवाल का मैंने बताया था गाय में सबसे ज्यादा दूध 2250 लीटर बताया था, और इसमें 1800 से लेकर 2000 लीटर एक ब्योंत के दौरान क्या देती है प्यारे बच्चों, ये दूध देती है। तो ऐसा भी आपसे पूछा जा सकता है। <laughs> इसमें के दूध में ना वसा की मात्रा कितनी होती है, ये आ सकता है। इसके दूध में वसा की मात्रा सात परसेंट होती है। किस में होती है वसा की मात्रा? इसके दूध में कितनी होती है? सात परसेंट वसा की मात्रा होती है। गाय में प्यारे बच्चों चार से पांच परसेंट के बीच में, और इसमें कितनी ज्यादा वसा होती है? भैंस के दूध में सात परसेंट क्या होता है, फैट होता है। अब ये पूछा जा सकता है प्यारे बच्चों, नीली रावी, ये मोंट गोमरी, नीली रावी का उत्पत्ति स्थल कौन सा रहेगा? नीली रावी पाकिस्तान रहेगा। मोंट मोंट गोमरी पाकिस्तान से है ना, किस नस्ल की उत्पत्ति हुई है? नीली रावी। नीली नाम नीली रावी है, लेकिन इसकी आंखें कैसी होती है? इसकी आंखें कैसी होती है? सफेद होती है। कहीं कह दो झील जैसी होती है, झील जैसी नहीं होती, इसकी आंखें कैसी होती है? सफेद होती है। नाम क्या है? नीली रावी। आंखें कैसी होगी? सफेद। और ये प्यारे बच्चों कहते हैं सबसे ये इंपॉर्टेंट है, आगामी एग्जाम में आ सकता है कि ये इसे पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है। 1500 से अठारह सौ लीटर दूध देती है एक ब्योंत में, 1500 से 1800 लीटर दूध देती है, और इसे पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है। और इसके दूध में वसा की मात्रा पांच परसेंट से लेकर ना साढ़े छह परसेंट इसके दूध में किसकी मात्रा होती है? वसा की मात्रा आपसे पूछा जा सकता है पांच से लेकर कितनी मात्रा होती है प्यारे बच्चों? साढ़े छह परसेंट होती है। अब जो क्वेश्चन आएगा ना प्यारे बच्चों, जिससे एचएसएससी ने क्वेश्चन पूछा था, कौन सी भैंस रहेगी? जाफराबादी रहेगी। कौन सी रहेगी? जाफराबादी रहेगी। कौन सी नस्ल रहेगी प्यारे बच्चों? जाफराबादी नस्ल रहेगी, जहां से क्वेश्चन सबसे ज्यादा ये गिर जंगल में पाई जाती है। गिर कहां पर रहेगा? गुजरात में। ये कहां पर पाई जाती है? गिर जंगल में पाई जाती है। गिर जंगल कहां पर रहेगा? गुजरात, जहां पर गिर गाय भी पाई जाती थी और एशियाई शेर भी पाया जाता है। इसे प्यारे बच्चों छोटा हाथी के नाम से जाना जाता है, छोटा हाथी के नाम से जाना जाता है। टेम्पू नहीं है ये, छोटा हाथी कहीं बोल दो भैंस की। और ये क्या है? सबसे भारी नस्ल मानी जाती है। भैंसों में सबसे भारी नस्ल कौन सी रहेगी? जाफराबादी भैंसों में क्या मानी जाती है? सबसे भारी नस्ल मानी जाती है ये जाफराबादी। और कहते हैं इसका माथा है ना वो गुम्बद के आकार का होता है। इसका माथा कैसा होता है? जैसे मस्जिद गुम्बद के आकार के होती है ना, इसका माथा गुम्बद के आकार का होता है। ये क्वेश्चन आ सकता है, इसका माथा कैसा होता है प्यारे बच्चों? इसका माथा है ना गुम्बद के क्या होता है, आकार का होता है। ये आगामी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन है पूछा जा सकता है। वसा की मात्रा सात से आठ परसेंट होती है। वसा की मात्रा इसमें कितनी होती है? सात से लेकर आठ परसेंट है ना इसके दूध में वसा की मात्रा होती है। और एक ब्यांत में ना नौ सौ से लेकर ये कितना दूध दे देती है, ये भी पूछा जा सकता है। जाफराबादी प्यारे बच्चों हजार से लेकर बारह सौ लीटर दूध देती है, यानी दूध कम देती है, भारी ज्यादा है, दूध कम देती है। आंखें क्या होती है इसकी? सफेद होती है जाफराबादी। एक प्यारे बच्चों जो सुरती है ना वो खेड़ा गुजरात है, ठीक है। सुरती भैंस का सुरती भैंस है ना सूरत गुजरात में ही है। इसका जन्म ये उद्गम स्थल कौन सा रहेगा? खेड़ा गुजरात रहेगा। तो सुरती का उद्गम स्थल कौन सा रहेगा प्यारे बच्चों? खेड़ा गुजरात। किसका उद्गम स्थल रहेगा? सुरती का क्या रहेगा? उद्गम स्थल रहेगा। तो ये प्यारे बच्चों आपसे आ सकता है। उपनाम पूछे तो शहरी भैंस, और ये सबसे छोटी भैंस होती है। उपनाम पूछे ना ये क्या रहेगा? शहरी भैंस। इसे क्या कहा जाता है? शहरी भैंस कहा जाता है। और प्यारे बच्चों ये क्या मानी जाती है? सबसे हल्की भैंस मानी जाती है। क्या मानी जाती है? जैसे जाफराबादी क्या थी? सबसे भारी भैंस थी, और ये सबसे हल्की यानी सबसे छोटी भैंस मानी जाती है। हल्की या सबसे छोटी भैंस कौन सी मानी जाती है? तो ये आपकी सुरती खेड़ा, सुरती मानी जाती है, जो खेड़ा गुजरात में उद्गम स्थल है। भैंस प्यारे बच्चों वर्तमान में हिसार में ज्यादा है, ये याद कर लेना। सबसे ज्यादा पशुधन हिसार में है, कम कहां पर रहेंगे? पंचकुला में रहेंगे। और ये इसके सुरती खेड़ा में ना साढ़े सात परसेंट वसा की मात्रा होती है, साढ़े सात परसेंट वसा की मात्रा होती है। दूध ये ना कम देती है, नौ सौ से लेकर तेरह सौ लीटर क्या देती है? ये दूध देती है। अब प्यारे बच्चों जैसे आपसे पूछा जाएगा ना एक भदावरी जिसका उद्गम स्थल कौन सा रहेगा? आगरा रहेगा। भदावरी कौन सी भैंस हो जाएगी? भदावरी, जिसका उद्गम स्थल कौन सा हो जाएगा? आगरा। आगरा किसने बसाया था? पंद्रह सौ चार में आगरा बसाया था प्यारे बच्चों सिकंदर शाह लोदी ने। क्या बसाया था? तो सिकंदर शाह लोदी ने पंद्रह सौ चार में आगरा बसाया। पंद्रह सौ छह में इसने आगरा को क्या बनाया था? अपनी राजधानी बनाया। और इसने आगरा में कौन सा किला बनवाया था? बादलगढ़ का किला बनाया था। क्यों बनाया था? राजस्थान के राजाओं को नियंत्रण करने के लिए इसने कौन सा किला बनाया था? बादलगढ़ का किला बनाया था। तो भदावरी आगरा। और इसका ना तांबे जैसा रंग होता है। इसका रंग कैसा होता है? तांबे जैसा, तांबे जैसा क्या होता है, इसका रंग होता है। और ये प्यारे बच्चों सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने की ताकत होती है। सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने की ताकत किस भैंस में होती है? तो भदावरी। और गाय पूछे तो प्यारे बच्चों थार पारकर, थार पारकर गाय है ना वो सबसे ज्यादा क्या सहन करती थी? गर्मी, जो राजस्थान उद्गम स्थल रहेगा गाय का। तो ये याद कर लेना प्यारे बच्चों, भदावरी से क्वेश्चन आएगा। वसा की मात्रा इसमें सबसे ज्यादा होती है तेरह परसेंट। एच एस एस सी ने यही क्वेश्चन पूछा था कि भदावरी के दूध में वसा की या फैट की मात्रा कितनी होती है? तो जो भदावरी गाय है ना इसके दूध में जो फैट की मात्रा होती है वो कितनी होती है? तेरह परसेंट होती है। ये एच एस एस सी का क्वेश्चन था, आगामी एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। ये किसके होती है? तांबे रंग की होती है। ये किसके कलर की होती है प्यारे बच्चों? तांबे के कलर की ये क्या होती है? होती तांबे जैसा रंग होता है और सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने की क्या होती है इसमें क्षमता होती है। तो भदावरी से क्वेश्चन बनना लाजमी है। और दूध अठारह सौ से लेकर दो हज़ार लीटर तक क्या देती है? ये दूध देती है। मेहसाना गुजरात, ये याद कर लेना, मेहसाना भैंस है ना, इसका उद्गम स्थल, स्थल कौन सा हो जाएगा? मेहसाना, इसका उद्गम स्थल हो जाएगा प्यारे बच्चों मेहसाना। ठीक है, सबसे पहले यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ये द्विसंकर रहेगी कि ये कहाँ से है? गुजरात से है। ये मतलब कहाँ से रहेंगी? गुजरात से रहेगी। ये कैसी है प्यारे बच्चों? द्विसंकर है, यानी ये किन दो भैंसों के मेल से बनी है? एक तो ये मूरा भैंस के, मूरा भैंस से बनी है और दूसरी ये ना सुरती भैंस से बनी है। सुरती भैंस से मिलकर ये बनी है कौन सी? मेहसाना। और प्यारे बच्चों मूरा भैंस को हरियाणा में किस नाम से जाना जाता है? तो मूरा भैंस को हरियाणा में, हरियाणा में क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों? काला सोना कहा जाता है। मूरा भैंस को हरियाणा में किस नाम से जाना जाता है? तो मूरा भैंस को हरियाणा में ब्लैक गोल्ड या काला सोना के नाम से जाना जाता है। और पुर्तगाली लोग है ना, पुर्तगाली लोग काला सोना किसे कहते थे? तो वो प्यारे बच्चों काला सोना है ना, पुर्तगाली लोग किसे कहा करते थे? वो है ना मसालों को क्या कहा करते थे? काला सोना, यानी स्पेशल काली मिर्च को काला सोना कहा करते थे। और एन सी ई आर टी ये काला सोना पेट्रोलियम को मानता है। और आपकी जो इको है ना, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स, ये काला सोना किसको मानती है? कोयले को मानती है। किसको मानती है? तो काला सोना से भी प्यारे बच्चों आज तक है ना चार प्रकार के क्या बनेंगे? क्वेश्चन बनेंगे। कोई भी क्वेश्चन आए ना तो आपका वो क्वेश्चन है गलत है, नहीं होना चाहिए। तो ऐसे पढ़ो प्यारे बच्चों कि फ्यूचर में भी कोई क्वेश्चन आए ना तो वो आपका क्या नहीं होना चाहिए, गलत है, नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो GK को ऐसे तैयार कर लो कि कोई भी क्वेश्चन आए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। कहते हैं ये तीन सौ बावन दिन दूध देती है, ये यानी सबसे ज्यादा दूध कौन सी देती है, यानी दिनों में। ये प्यारे बच्चों तीन सौ बावन दिन क्या देती है? दूध देती है। ये दूध कितने दिन देती है? तीन सौ बावन दिन की, यानी साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। और मेहसाना कितने दिन दूध देती है? तीन सौ बावन दिन, यानी एक बार जब ब्योंत हो जाए ना तो ये सबसे क्या देती है? लंबे टाइम के लिए दूध देती है। और प्यारे बच्चों इसमें फैट की मात्रा है ना वो छह परसेंट होती है। मेहसाना के दूध में ना वसा की मात्रा कितनी होती है? तो इसके दूध में वसा की मात्रा कितनी होती है? छह परसेंट। और सबसे ज्यादा जो प्यारे बच्चों भदावरी भैंस में ना फैट की मात्रा क्या थी? तो भदावरी भैंस में फैट की मात्रा कितनी थी? तेरह परसेंट थी। कितनी फैट की मात्रा थी भदावरी भैंस में? तो फैट की मात्रा भदावरी भैंस में कितनी होती थी? तेरह परसेंट होती थी। प्यारे बच्चों जो है ना जिससे भी बुक से क्वेश्चन आए थे ना, मैंने आपको बताया है कि वो बुक है ना, आप प्यारे बच्चों GK by pardeep sir का टेलीग्राम ग्रुप है, GK by pardeep sir का, वहां पर ना ये बुक डाल दी है। अगर किसी को नहीं मिले ना तो ये बुक मैं आज दोबारा इस टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। इसी से क्वेश्चन आए हुए थे, इस बुक से सारे के सारे क्वेश्चन आए थे। अब ज्यादा टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है प्यारे बच्चों, केवल है ना आप है ना टेंशन फ्री होकर पढ़ोगे ना तो ही सिलेक्शन हो जाएगा। अब ऐसा ही कि एग्जाम डेट नजदीक है तो टेंशन लेने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। अब प्यारे बच्चों जो चीजें आपके पास है ना, अब ये नहीं है कि वीएलडीए की बुक ले आए और सारी की सारी वो पढ़ ली, अब इतना टाइम नहीं है। अब प्यारे बच्चों जो सिलेक्टेड पार्ट है ना, वन लाइनर क्वेश्चन ही पढ़ लोगे ना, क्योंकि आपको कोई डॉक्टर नहीं बनना है पशुओं का, बस आपको तो ना केवल क्या देने हैं, बस आंसर ही देने हैं प्यारे बच्चों। तो आपसे ये मेरी व्यक्तिगत रूप से रिक्वेस्ट रहेगी, हाथ जोड़कर कहीं से भी पढ़ो कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी ऐप से पढ़ो कोई फर्क नहीं पड़ता। हर टीचर है ना अपने लेवल पर बेस्ट कंटेंट देने की क्या करता है, कोशिश करता है। मैं हूं तो मैं अपनी तरफ पर बेस्ट कोशिश करूंगा, कोई और है टीचर वो भी बेस्ट करता है। अब जज आपको करना है कि आपको पसंद है किसका आता है। तो प्यारे बच्चों आपको कहीं से भी पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्यारे बच्चों आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़कर कि आप जॉब लग जाओ, क्योंकि दुनिया वही बात है, खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली है। तो आप है ना उनको अगर जवाब देना है ना तो जॉब लगकर क्या दे देना प्यारे बच्चों, आप है जवाब दे देना। तो ये सारे के सारे वो क्वेश्चन थे प्यारे बच्चों जो अभी के लेटेस्ट एग्जामों में बने हैं, और वो अभी pdf आप डाउनलोड कर लेना, वहां से भी प्यारे बच्चों आपको मैं गारंटी लेता हूं बहुत ज्यादा क्या होगा, आपको फायदा होगा। तो आगामी एग्जाम की मैं अगर बात करूं ना प्यारे बच्चों, आपको इंडिया Gk भी आएगी, जैसे है ना आप पॉलिटी, ठीक है, पॉलिटी पर ध्यान देना प्यारे बच्चों। इस बार ना ज्यादा तो नहीं, तीन से चार क्वेश्चन है ना आपके पॉलिटिकल साइंस से इस बार पूछे जाएंगे। और पॉलिटिकल साइंस की प्यारे बच्चों मैं ना एक तीन घंटे की क्वेश्चन आंसर की एक सीरीज करवा दूंगा, मतलब क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में एक वीडियो में पॉलिटिकल। और प्यारे बच्चों मान कर चलो एक दो क्वेश्चन इस बार आपके इकोनॉमिक्स से भी पूछे जाएंगे। और इंडिया Gk में ना एक तो आपका मिडिवल इंडिया और एक आपका मॉडर्न इंडिया, इन दोनों इंडिया से प्यारे बच्चों कम से कम चार से लेकर पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इस बार प्यारे बच्चों हिंदी भी आएगी, मत ये बहम में रहना हिंदी नहीं आएगी। सात नंबर की क्या आएगी, हिंदी आएगी। तो प्यारे बच्चों ये स्ट्रेटजी के साथ आप फॉलो करना। अब मैं ना आप कहोगे ना एक दो दिन में प्यारे बच्चों ये इंडिया Gk की सीरीज भी स्टार्ट कर देंगे। हम रखेंगे Haryana GK with current affair, India GK Agriculture और animal husbandry. तो ये फॉर्मेट रखना प्यारे बच्चों, उसमें ना इकोनॉमिक्स के, पॉलिटिकल साइंस के, मिडवल और मॉडर्न इंडिया के भी मैं क्वेश्चन समेत कर दूंगा। अब आप ये मत सोच के चलना कि Haryana police के एग्जाम में हिंदी नहीं आई थी तो आगे भी हिंदी नहीं आएगी, क्योंकि प्यारे बच्चों हमें दुश्मन को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए। आप अच्छे से तैयारी करो, अच्छा पढ़ो, चाहे कहीं से भी पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा पढ़ लो प्यारे बच्चों कि इन फ्यूचर कोई भी क्वेश्चन आए तो वो आपका गलत ना हो। अब प्यारे बच्चों ये तो थी आगे की प्लानिंग। अब है ना सबसे इंपॉर्टेंट है एक आधा, देखो हरियाणा की ना मैं बताता हूं, हरियाणा की ना दो हज़ार सत्रह में होनी थी पशु जनगणना, हुई कब? दो हज़ार उन्नीस में। आंकड़े कब आए? दो हज़ार बीस में। हरियाणा की ना पशु गणना पढ़कर जाना, क्या जाना। वैसे मैंने हरियाणा की पशु गणना आपको करवा दी है प्यारे बच्चों, वो पशु गणना हरियाणा की पढ़कर जाना। हंड्रेड वन परसेंट उस पशु गणना से क्या मिलेंगे आपको, क्वेश्चन मिलेंगे। एक तो हरियाणा की क्या पढ़कर जानी है आपको, पूरी की पूरी हरियाणा की पशु गणना पढ़कर जानी है, करवा दी है पहले ही वीडियो में देख लेना। ये पशु गणना मैंने क्या करवा दी है, कंप्लीट करवा दी है। Agriculture और animal husbandry की ना मैं एक अलग से क्या बना दूंगा प्लेलिस्ट। एक तो पशु गणना पढ़कर जाना हरियाणा की जो लेटेस्ट हुई है उसमें से क्वेश्चन मिलेगा। और एक प्यारे बच्चों आप है ना, एक है ना ये जैसे गाय की और भैंस की है ना, इनकी नस्लों से एक आधा क्वेश्चन बनेगा। जैसे बोबिड परिवार हो गया या इनकी नस्लों से क्या बनेगा, जैसे सबसे ज्यादा गाय में साहीवाल दूध देती है, भैंस में मुर्रा देती है, फैट की मात्रा जाफराबादी में है, गाय कांकरेज द्विकाजी है। ऐसे क्वेश्चन भी प्यारे बच्चों आपसे पूछे जाएंगे। तो इस बार है ना एक हरियाणा में ना जितने भी प्यारे बच्चों ये अनुसंधान केंद्र है ना, जैसे पशु अनुवांशिकी अनुसंधान केंद्र या पशु अनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो, ये पढ़कर जाना प्यारे बच्चों, इनसे ना क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। तो कहने का मत तात्पर्य क्या होता है कि Gk को ना एक ऐसे अंदाज में पढ़ा करो ताकि इन फ्यूचर, क्योंकि क्वेश्चन तो हंड्रेड वन परसेंट आएंगे और क्वेश्चन आए तो वो आपका गलत है नहीं होना चाहिए। तो हरियाणा की पशु गणना में ना मेन मेन पशुओं के बारे में ही वो पूछ सकता है। जैसे मेन मेन है ना, एक गाय हो गई आपकी, भैंस हो गई, आपका ऊंट हो गया, आपका बिल्ली हो गई, आपकी बकरी हो गई, ठीक है, आपका घोड़ा हो गया। ये हरियाणा में प्यारे बच्चों वो पूछेगा कहाँ कहाँ ज्यादा पाए जाते हैं। एक गाय है ना, भैंस है, ऊंट है, बिल्ली, बकरी, घोड़ा, और एक आपका प्यारे बच्चों जैसे खरगोश पूछ लिया गया था क्या, और एक आपका सुअर, क्या हो गया सुअर। अब प्यारे बच्चों नीचे से सुअर हरियाणा में सोनीपत में ज्यादा है, खरगोश हरियाणा में नूह में ज्यादा है, घोड़ा गुरुग्राम में ज्यादा है, कुत्ता भी पूछे तो गुरुग्राम में ज्यादा है, बकरी पूछे तो सिरसा में ज्यादा है, बिल्ली पूछे तो नूह में ज्यादा है, ऊंट पूछे तो सिरसा में ज्यादा है, भैंस पूछे तो हिसार में ज्यादा है, गाय पूछे तो सिरसा में ज्यादा है। तो एक प्यारे बच्चों इनकी ना यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन कोई भी आए लेकिन इसको डिटेल में पढ़ने का फायदा यही होगा। तो प्यारे बच्चों वो है ना PDF GK by Pardeep sir के टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर लेना। आज के लिए ये लेक्चर इतना ही रहेगा। कल आपसे प्यारे बच्चों दोबारा हम रूबरू होंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए, और एक दो दिन में कोशिश करेंगे लाइव क्लास स्टार्ट करने की। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।